हेलो दोस्तो मेरा नाम है सेवक सेंग और आप देख रहे होग मेस्टर सेवक मेकैनिकल चैनल आई की दोस्तों जो वीडियो है वो है के कोई भी वाइडनर वैर हो उसका हम नंबर कैसे ग्यात करें इसके लिए दोस्तों मैंने पहले एक वीडियो बनाई थी वो शायद आपने देखी हो पर उसमें क्या था कि मैंने वो वीडियो इस माइक्रो मीटर से बनाई थी और इस से बनाई थी यह डीजिटल क्लिपर है और यह है माइक्रो मीटर तो इस से मैंने वो बनाई थी लेकन क्या है कि अगर हम इस से इसका मेजर्मेंट करते हैं तो काफी मुश्कल रहता है क्योंकि इसके लिए हमें पहले तो इसकी जो रीडिंग है वो पता होनी चाहिए तो यह थोड़ा सा उससे असान है यह थोड़ा सा उसे असाम रहता है क्योंकि इसमें डिजिटल अक्षिल आते हैं तो यह काफी मुश्कल है इसके लिए उसके बाद जब हम इसके MM नापते हैं MM के बाद हमें एक लिस्ट होनी चाहिए हमारे पास कि कितना MM का कितना नंबर है MM और उसके बाद नंबर आएगा तो लेकन यह वैर गई है यह कोई नई नहीं है बहुत ही प्राणी है लेकन जो लोग नय नय यह काम कर रहे हैं उनके लिए यह बहुत ही फाइदे मंद है क्योंकि इसके लिए आपको कोई इस महिंगे जो इस्प्रेगमेंट है इसकी जरूरत नहीं है यह वाला माइक्रोमेटर है इसकी भी जरूरत नहीं है क्योंकि यह अगर आप लोगे कम से कम पंद्रह सो रपे का है और हैयार रपे के अंदर बार यह भी मिलेगा तो यह यह वायर रपे के अंदर बार यह भी मिलेगा तो यह यह वायर गिज है यह आपको तक्रीबन सो रपे से लेकर डेड़ सो रपे तक मिल जाएगी और इसमें ना ही आपको कोई इस लिस्ट की जलूरत है क्योंकि इसके उपर यह देखें नंबर लेह हुए आते हैं एक नंबर दो तीन चार यह मोटे वाले हैं और एक नंबर से लेकर यह 36 नंबर तक मिलेगी चेकिंग कैसे करनी है बेलकुल असाम तरीका है माली यह मेरे पास एक वायर है लेकन उसमें क्या है कि अगर मैं इस तरह से देखूंगा तो यह 27 नंबर में लूज है और 27 नंबर में नहीं जा रही तो इसके लिए हमें क्या करना है इस तरह आप वायर रखो और 26 नंबर में यह असानी से जा रही है और यह 27 नंबर में नहीं जा रही जो 27 लिखा हुआ है इस में नहीं जा रही क्योंकि इसके उपर एक पॉल्च लगा हूता है जो इंसुलेशन पॉल्च है यह लगा है तो उसे हम आग की मदस से जला लेते है जो इसका पॉल्च है यह हम जला लेंगे तो इसका जो सही तरीका है यही है कि आप इसे नमबर चेक करने के लिए कोई भी नमबर हो पहले उसका पॉल्च जो है वो जहां तो एक रिमूवर आता है इंसुलेशन उतार ले के लिए वो मिल जाता है बयार से अगर वो नहीं मिलता तो आप आग से-से जो इसका पॉल्च है वो इस तरह से जला दो खत्म कर दो अगर आप इसी तरह नमबर इसका चेक करोगे तो गल्थ हो जाएगा इसके लिए सब से पहले यही तरीका इसका सही है कि उसका पॉल्च उतारो उसके बाद चेक करो तो अभी आपने देखा कि ये 26 नंबर पहले देख रहा था क्योंकि 26 नंबर के अंदर जा रही है पर असल में ये है 27 नंबर तो पूरा-पूरा अगर आप चेक करोगे कोई भी नंबर तो इस तरह से चेक हो जाएगा तो इसके लिए ना आपको कोई माइक्रो मेटर ना कोई डिजिटल क्लिपर इसकी जुरूर पह सीधा पॉल्च उतारो और नंबर चेक करो ये 27 नंबर आ गया इसे तरह अभी और नंबर देखते हैं अगर हम इसको बगैर पॉल्च उतारी चेक करते हैं तो ये 26 नंबर और 27 28 और इसमें आ रहा है 29 नंबर में नहीं जा रहा है जब आप इसकी पॉल्च उतार रहे हो तो इसे ज्यादा खिंचना नहीं है नहीं तो तार का जो नंबर है वो गल्थ हो जाएगा तो जो वायर अभी 29 नंबर में नहीं जा रही थी ये उसमें जा रही है ये पूरा 29 नंबर है 30 में नहीं जा रही 28 में लूज है और ये अब 29 नंबर है इसका तो आप इस तरह कोई भी वायर गे चेक कर सके तो ये तो थी हमारी वायर की जो चेकंग, अब यह से हम एक और भी चेकंग कर सकते हैं, कि जो हमारी वैरंग के लिए यूज होती है, वायर, पीवी से वायर, तो जब भी हम लेने जाते हैं दुकानदार से, वो बोलता है, यह एक एमम है, यह अठाई एमम है, यह डेड़ एमम है, तो वो भी यह चेक करती है, तो यह पूरे गेज की है जा नहीं है, इसके लिए भी इसी से चेकंग की जाती है, क्योंकि इसके साथ में ये MMB लिखे हुए है तो माली मेरे पास ये wire hack तो देखते हैं इस wire को आपने क्या करना है कैसे चेक करेंगे इसको क्योंकि इसमें wire तो बहुत ज्यादा होती है तो इसका यो PVC हो उतार देंगे उसके बाद इसको इस तरह से गोल कर लेंगे इस तरह से गोल कर लेना है अपने अशी तरह से उसके बाद हम इसमें लगाएंगे कि यह एक MM की wire है तो हम लगाएंगे यह देखें यहां पर लेखा हुआ है दो यह MM है 2.03 इस तरह से यह आ गया 1.2 तो इसमें हम लगा कर देखते हैं इसमें जा रही है इसका मतलब है कि यह एक MM है एक MM है चाहे इसके उपर लेखा बेशा कि देट MM हो पर अगर हम इस वहर गेज से ना पेंगे तो अगर जितने MM हुआ वो पूरा-पूरा इसमें जाएगा तो यह तो एक MM की थी तो अभी एक और हम लेते हैं यह है अठाई MM की तो यह देखते हैं कहां जाती है यह जाती है इसमें जा रही है 2.34 तो इसमें लूज है तो ठीक है थोड़ी बहुत अमरे बार इतना तो हो ही आता है तो इस तरह से आपके यह बहुत ही काम की चीज़ है अभी दो काम तो हमने देख ली इसके के एक तो वैंडिंग वेर गए इसे हम चेक कर सकते हैं कौन से नमबर की है और दूसरा यह कि जो हम बयार से यह PVC वायर लेकर आते हैं घर की वैरिंग के लिए कि वो पूरे नमबर की है जा नहीं है यह PVC से पता चलता है अब इसके और भी काम काफी है वो क्या है मैं दखाता हूं मान लेजिगे आपने कोई लोहे का काम करवाया लोहे वाले से लोहे का काम करवाया तो वो बोल रहा है कि हमने आपको 16 गेज की चादर लगा कर दी है पर कि वो आपको कैसे पता चलेगा कि 16 गेज की है तो वो भी यहीं देखेगे यहीं आपको बताएगी कि 16 गेज है जा नहीं है चलिए मैं वैसे ही एक ट्रांसफर्मर की एक पती है वो दखाता हूं मैं आपको किस तरह से हम देख सकते हैं इसको कितने गेज की है यहीं सेम वही 20स पर प्रिक का लगू होगा यह 23 गेज की है क्योंकि 23 गेज इसमें पूरी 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 जा रहे हैं अगर आपको कोई आदमी लोहे वाला काम करके बोलता है कि मैंने आपको 16 गेज की चादर लगाई है अगर आपके पास इस तरह की गेज है तो आप पता कर सकते हो कि वाक्या में ही वे इतने गेज की चादर आपको लगा कर दी है उसने क्योंकि यह यो वायर गेज है यह सबी जगह एक ही लागू होती है तो मेरे पास अभी यह क्योंकि मेरा अलमीनिम का काम भी है तो उस पर भी मैं दखाता हूँ कि कई दुका अंदर बोलते हैं कि हम 16 गेज का आपको लगा कर देंगे 16 गेज तो बहुत मोटा हो जाता है वैसे ये काफी है भी है तो ये देख लेते हैं कि कितने गेज का बनता है ये भी 18 गेज का है देखें अभी 18 गेज है तो काफी कामों में ये जो गेज है काम आने वाली है अगर आप दुकांदर हो फिर तो आपको जरूर ये लेनी चाहिए अगर आप दुकांदर नहीं भी हो तो लेकर रख सकते हो घर में और जैसे ये मैक्रो मिटर वगरा है डिजिटल क्लिपर है ये एक तो हैब मेंगे और जो दूसरा इसका राखर खाव है वो भी का भी है क्योंकि अगर इसे धूल मिटी या गिरने से बचाना होगा तो ही ये अगर ये वायर गेज है ये आप कहां पर भी रख दो बस एक बात आसपे ख्याल रखना कि इसको आप पैंड मत होने देना नहीं तो आपकी जो गेज हो खराब हो सकती है कोई ज्यादा भी रख रखाव नहीं है आप कहीं भी इसे रख सकते हो